आज का ये नाश्ता है ना, उसे ना हम सूजी से बनाएँगे और ना ही मैदा और ना ही कोई चावल यूज करेंगे। आज का ये नाश्ता हम सिर्फ गेहूँ के आटे से बना के तैयार करेंगे। तो ये नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर गेहूँ का आटा लिया है और उसका चौथाई भाग मैंने इसमें बेसन डाल रही हूँ। बेसन आपको पसंद है तो ही डालें, अगर ना पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। गेहूँ के आटे से भी बना के तैयार कर सकते हैं इस नाश्ते को। मैंने तो इसमें इसलिए डाला है क्योंकि बेसन से थोड़ा खस्तापन आता है। तो मैंने यहाँ पर बेसन और गेहूँ का आटा इसमें डाल लिया है। अब थोड़ी से यहाँ पर क्या करेंगे, हम सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसे बारीक कट कर लिया है, उसे इसमें डाल दिया मैंने। चार से पाँच यहाँ पर मैंने हरी मिर्च ली थी, इसे भी बारीक कट के इसमें डाल दिया है। एक गाजर ली यहाँ पर और उसे भी मैंने कद्दूकस कर लिया था साफ़ करके, तो इस गाजर को भी हम इसी में डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसे भी मैंने कद्दूकस करके धो लिया है। जब भी आप आलू को कद्दूकस करके किसी नाश्ते में डालें तो उसे धोकर ही डालें, क्योंकि उसमें बहुत सारा स्टार्च होता है। तो मैंने आलू को इसमें डाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, उसे भी बारीक कट के इसमें डाल दिया है। चार से पाँच करी पत्ता लिए थे, वो भी इसमें कट करके डाल दिए हैं। अगर आप धनिया डालना चाहें तो धनिया भी इसमें डाल सकते हैं। एक चम्मच भर के मैंने इसमें चिली फ्लेक्स डाले, स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच लाल मिर्च लेंगे, क्योंकि हमने इसमें पहले हरी मिर्च डाल ली है तो ज़्यादा लाल मिर्च नहीं डालेंगे। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं। कलर के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी ली है, एक चम्मच भर के जीरा डाला है इसमें और एक चम्मच भर के डाल रहे हैं हम मसाला। अगर आप और कोई भी मसाले डालना चाहें तो वो भी इसमें डाल सकते हैं। अब एक छोटी चम्मच से एक चम्मच मैंने यहाँ पर ऑयल लिया है, रिफाइंड ऑयल मोइन के लिए। आप ऑयल की जगह घी भी इसमें डाल सकते हैं। सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि इसमें सरसों का ऑयल हमें नहीं डालना है, या तो रिफाइंड ऑयल डालिए या फिर घी डालिए। अब इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। अगर इसमें से आपको कोई भी सब्जियां पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं और अपने हिसाब से मनपसंद सब्जियां इसमें ऐड भी कर सकते हैं। शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, जो सब्जी आपको पसंद हो वो इसमें आप डाल सकते हैं। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका डो तैयार करना है हमको। जैसे हम पूड़ी पराठे रोटी का डो लगाते हैं, बस वैसा ही डो लगा के तैयार करेंगे। ना ही ज़्यादा सख्त लगाना है और ना ही ज़्यादा लूज लगाना है। तो ये देखिए मैंने आटा है वो लगा के तैयार कर लिया है। अब इसे हम क्या करेंगे, दस मिनट के लिए रख देंगे, इससे ये अच्छे से सेट हो जाए। तो कोई भी बर्तन लेंगे उसे ढक देंगे और ढककर दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तब तक हम गैस की तरफ चलते हैं। तो इसके लिए एक चटपटी सी चटनी तैयार कर लेते हैं। तो गैस पर मैंने यहाँ पर एक पैन रख दिया है और उसमें छोटी चम्मच से ऑयल लिया है। बहुत ही कम ऑयल लेना है, ज़्यादा ऑयल नहीं लेंगे हम। और इसे अच्छे से यहाँ पर हमें गर्म होने देना है। तो ऑयल अच्छे से हमारा यहाँ गर्म हो गया है। अब इसमें एक चम्मच भर के जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। थोड़े से यहाँ पर मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं और थोड़ी सी मैं यहाँ पर चना दाल ले रही हूँ। अब इन दोनों को इसमें डालकर अच्छे से हमें चलाते हुए इसे भूनना है, इनका कच्चापन चला जाए इतनी देर के लिए इन्हें भूनेंगे। एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें इन्हें भूनना है।
गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे, लो फ्लेम पे ही भुनेंगे, हाई फ्लेम नहीं रखेंगे। लो फ्लेम पे ही बहुत आसानी से अच्छे से भुन जाएंगे, क्योंकि थोड़ा ही भुनना है, बस कच्चापन चला जाए इतना ही भुनेंगे, ज़्यादा देर तक हमें इन्हें नहीं भूनना है। अब इसमें क्या करेंगे, हम एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेंगे और उसके टुकड़े करके इसमें डाल देंगे। तो मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे भी हमें एक मिनट तक पकाना है, इसका भी कच्चापन चला जाए, बस इतने ही देर हम इसे पकाएंगे। अभी इसमें मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया, मसाले वगैरह कुछ भी नहीं डाले हैं। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पर थोड़े से इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। तो नमक डाल लेती हूँ और थोड़ी सी यहाँ पर मैं लाल मिर्च ले रही हूँ। इसमें ज़्यादा मसाले का यूज नहीं किया है मैंने, बहुत ही कम मसाले में यूज बना रही हूँ मैं। सिर्फ नमक और मिर्ची डालें, मसाले मैंने इसमें कुछ नहीं मिलाए, क्योंकि इसे मैं सिंपल सी चटनी बना के तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ नमक और मिर्ची इसमें डाले हैं, कोई भी मसाले वगैरह का यूज नहीं किया है। आप चाहें तो इसमें मसाले भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें नहीं डाला है। अब क्या करेंगे, इसे ठंडा होने देंगे और मिक्सी जार में डालकर थोड़ा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है, ये हमारी चटनी बनके तैयार है। आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, कड़ी पत्ता राई का, लेकिन मैं यहाँ पर इसमें तड़का भी नहीं लगाऊंगी। एक सिंपल सी चटनी बना के तैयार कर रही हूँ। ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आप लगाना चाहें तो आपकी मर्ज़ी, आप तड़का भी लगा सकते हैं और बिना तड़का के भी सादा चटनी भी इसे रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सादा ही रख रही हूँ। अब चलते हैं हमारे आटे की तरफ। जो हमारा आटा हमने रखा था वो अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए, अब इसे हमको अच्छे से गूँथना है। हाथों से बढ़िया से इसे एक बार गूँथ लेंगे, इससे अच्छे से सॉफ्ट और मुलायम हो जाए। इस तरीके से मैं गूँथ रही हूँ, आपको बस वैसे ही इसको गूँथ कर तैयार करना है। तो बस इस तरीके से गूँथ लेंगे और अच्छा सा सॉफ्ट मुलायम सा आटा इसको बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से गूँथ के तैयार कर लिया है। अब इसमें से क्या करना है, हमें यहाँ पर लोई तोड़ेंगे हम। जैसे हम रोटी या पराठे की लोई बनाते हैं नहीं, बस वैसे ही लोई बना के हमें तैयार करनी है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से इसकी लोई बना लूँगी। ये देखिए, ये मुझे थोड़ी छोटी लग रही, तो क्या करेंगे इसमें हम थोड़ी सी और आटा लेंगे, क्योंकि इसमें सब्जियां हैं तो ये पतली नहीं बेल पाएगी, तो हमें इसको थोड़ा मोटा रखेंगे। सब्जियों की वजह से थोड़ा मोटा ही हमें बेलना है। तो ये देखिए मैंने एक बड़ी सी लोई बना के तैयार कर ली है। तो अब इसको साइड में रखते हैं और इसे हम बेलेंगे। अब तो क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा आटा लगाएंगे सूखा वाला, जिससे ये बेलन से चिपके ना। तो मैंने इसमें आटा लगा लिया है। आप चाहे तो घी ऑयल भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं सूखा आटा लगा कर ही इसे बेल रही हूँ। तो इसे रोटी जैसा बेल के तैयार कर लेंगे हम। बहुत ही आसानी से बेल जाएगी। सब्जियों की वजह से आपको कोई भी इसमें परेशानी नहीं आई, क्योंकि हमने जो सब्जियाँ इसमें डाली हैं वो कुछ तो हमने कद्दूकस करके डाली हैं यहाँ पर, तो इनमें ज़्यादा परेशानी आपको नहीं आएगी। तो ये देखिए मैंने इसे बेल के तैयार कर लिया। ये देखिए ना ही ज़्यादा मोटी है और ना ही ज़्यादा पतली है, बस ऐसा ही हमको इसे रखना है। आप चाहें तो इसे कट भी कर सकते हैं किसी बर्तन से, बिल्कुल गोल बनाना चाहते हो तो, या फिर ऐसा भी इसे सेक सकते हैं, लेकिन मैं तो यहाँ पर इसे ऐसे ही सेकूँगी। तो चलिए गैस की तरफ चलते हैं।
गैस पे मैंने तवा रख लिया है, जो रोटी बनाते हैं नॉर्मल वाला तवा है वही रख रही हूँ मैं, और इसे अच्छे से गर्म होने दिया है। आप चाहें तो नॉन स्टिक वाला भी तवा ले सकते हैं, उस पर भी इसे बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सिर्फ लोहे की तवा पे ही बना रही हूँ, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो इसे हमें सिकने देना है अच्छे से, एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे। जब ये सिक जाएगा तब इसमें पलटी लगा देंगे। तो एक से डेढ़ मिनट तक सिकने देते हैं और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। हाई फ्लेम पे हमें इसे नहीं सेकना है, नहीं तो ये जल जाएगा और अच्छे से सिक नहीं पाएगा और ना ही वो अच्छा टेस्ट देगा। तो मीडियम फ्लेम पे ही इसको अच्छे से हमको सेकना है। मीडियम फ्लेम पे सेकने से क्या हुआ, एक तो ये खस्ता बनेगा और स्वाद भी बहुत अच्छा देगा। तो देखिए मैं इसे अब पलटी लगा देती हूँ, एक तरफ से ये सिक गया है, ये देखिए। तो अब दूसरी तरफ से भी हमें इसे एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे ही रहने देंगे और ऐसे ही इसे सेकने देंगे। अब इसमें क्या करेंगे हम, यहाँ पर या तो इसमें घी लगा लेंगे या फिर इसमें ऑयल, जो भी आपको पसंद हो आप वो इसमें लगा सकते हैं। घी लगा लीजिए या फिर रिफाइंड ऑयल होता है वो लगा लीजिए। मैं तो यहाँ पर घी लगा के इसे तैयार कर रही हूँ, तो इसमें मैं घी लगा लेती हूँ। घी से जो पराठे बनते हैं ना बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो यहाँ पर मैं घी लगा रही हूँ, एक साइड से लगा लिया है। तो हम क्या करेंगे, इसे पलट देंगे। पलट कर दूसरी साइड भी हमें इसमें घी लगाना है। तो इस साइड भी मैं इसमें घी लगा लेती हूँ दोनों साइडों से। और गैस की फ्लेम को हमने यहाँ भी मीडियम ही रखा है, हाई बिल्कुल नहीं रखेंगे, इस बात का ध्यान रखें। सारा प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम पे ही करना है। तो दूसरी साइड से भी मैंने इसे घी लगा लिया है। अब इसे दो से तीन बार अलटते पलटते हुए थोड़ा और सेक लेंगे, जिससे ये अच्छा कुरकुरा खस्ता सा बनके तैयार हो। तो ये देखिए, तो दूसरी तरफ से तो बहुत ही अच्छा ये सिक गया है। थोड़ा सा दबाते हुए सेकेंगे तो ये अच्छा खस्ता और कुरकुरा बनके तैयार होगा। चम्मच से दबाते हुए अब मैं आपको इसे पास से भी दिखाऊंगी। ये देखिए हमारा जो पराठा है बहुत ही अच्छे से सिक के तैयार हुआ है, दोनों तरफ से बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं और जो बचा हुआ आटा है उससे हम इसी तरीके से सारे पराठे बना के तैयार कर लेंगे।
भैया देख क्या सारी बढ़ रही पानी नहीं जाना है
तो बहुत ही कम मेहनत में और बहुत ही कम टाइम में इस तरीके का नाश्ता आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और वो भी गेहूं के आटे से बनाया है। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हुआ है और बहुत ही हेल्दी भी है, क्योंकि इसमें हमने इतनी सारी सब्जियां डाली हैं तो ये बहुत हेल्दी है।
अच्छा ठीक है बहुत है
आप इस नाश्ते को अपने बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या फिर आप कहीं सफ़र के लिए जा रहे हैं तो इस तरीके का नाश्ता बनाकर सफ़र में भी लेकर जा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता है, बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुआ है और इसका खस्तापन घंटों तक रहेगा, ये नहीं कि नरम हो गया, बिल्कुल भी नरम नहीं पड़ेगा, बहुत ही खस्ता बना रहेगा ये नाश्ता। तो एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि घर पर रखे गेहूं के आटे से बहुत ही कम मेहनत और बहुत ही कम सामान में बना के तैयार किया है, ना ही कुछ ज़्यादा मसाले यूज किए हमने।
चटनी हो जाओ
और इसके लिए हमने जो तीखी चटनी बनाई है, तो आप इसे चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर बिना चटनी के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं, क्योंकि इसमें इतनी सारी सब्जियां हैं तो इसमें चटनी या सब्जी की ज़रूरत भी नहीं लगेगी। जैसे आपको पसंद हो वैसे आप इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी गेहूँ का आटा हमारा बन के तैयार है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखें। राधे राधे।